मुक्य मंतरी भुषकर सिंग धामी ने आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी से उनके कारले में मुलाकात की पीम मोधी से मुलाकात के बाद मीडिया से मुखातिब हुए सी अम धामी ने कहा कि उत्राखंड में कई ऐसी जल विद्धित पर्योजनाएं हैं जो अभी भी लंबित पड़ी हैं उन योजनाओं को सुचारू रूप देने के लिए उन्होंने आज प्रधान मंतरी से अनरोध किया है उन्होंने कहा कि इसकी मुख्य वजय कई मंतरालेओं का आपस में सामन्जस से ना होना है उन्होंने पियम मोदी से अनरोध करते भी कहा कि जल्दी पियमो दौरा इसमें उचित बैटा की जाए ताकि इन जल विद्धित पर्योजनाओं के फिर से शुरुवात हो उन्होंने कहा कि कुल 44 विद्धित पर्योजनाओं लंबित हैं जिसको लेकर राजे सरकार लगातार प्रियास कर रही है आज मैंने उनसे भेट करी थी उसमें हमारे प्रदेश के अंदर जो की जल विद्धित के छेतर में अपार संभावनाओं जो हमारे प्रदेश के लिए हैं और जब प्रदेश बन रहा था उस समय भी इसके केंद्र बिंदू में सबसे अधिक जो उत्राखन राज्य की आर्थिकी के लिए जरूरी था वो था हमारे यहां की जल विद्धित पर्यूजनाएं लेकिन बिगत कुछ बर्सों में उन छेतरों में बहुत प्रगती इसलिए नहीं हो भाई कि कहीं पर माननी उस्तम निया लएका और कई मंत्रालें के आपसी जो निप्टारे होते हैं जो उनके आपसी समन्वे न हुपाने के कारण से यहां पर दिक्कते आई हैं मैंने मानी प्रधान मंत्री जिसे अनरोत किया है कि इन जल-विदृत पर्योजनाओं को फिर से चालू करने के लिए जलदी से जलदी जो प्यमो के इस तरपर एक बैठक होती है हुआ की सलाकार के इस तरपर बैठक जलदी करी जाए इसमें भारत सरकार का जलसक्ती मंत्राल है, बन परियावरण मंत्राल है, उर्जा मंत्राल है और राज्य सरकार इस सभी उसमें सहवागी होती है और इन 44 परियोजनाओं को जैसे ही हमको कारे करने की हमको सहमती मिल जाएगी इसमें जल परियोजनाय बनाने की सहमती मिल जाएगी तो प्रदेश के लिए हमारा आगे के लिए बहुत अच्छा काम जल विदुत के चेतर में उर्जा के पाधन के चेतर में होगा और इसके साथ साथ जो भारत नेट है लगबग अभी 600 गाओं को भारत नेट की हमारी जो फेज टू में सुविधा मिलनी है वो सुविधा अभी तक हमको प्राप्त नहीं हो पा रही है मैंने मानी प्रधान मंत्री जी से अन्रोथ किया है कि वो सुविधा भी हमको जल्दी मिलेगी तो दूरस्त के छेत्रों में जहाँ पर हमारे तमाम जगह पर इंटरनेट की सुविधाएं हैं ऑनलाइन जो क्लासेज हैं उन सभी लोगों को बहुत बड़ी साहता मिलेगी जो केंदर पोसित योजनाय हैं उन योजनाओं में समलित करने का भी उनसे मैंने अन्रोथ किया है संसत के जो हमले में सहीद हुए थे हमारे जावाज, भी, सैनिक मैं उनकी साहदत को नमन करता हूं और चूकि आज मैं दिली में था, संसत बहुन में था तो मैंने उनके चित्रों पर जाकर वहां पर फुसपांजली किया है, वो हमसा हमारे दिल में, हमारे देश में, हमेशा हमर रहेंगे मैं उनकी साहदत को नमन करता हूं देखे, कुछ लोग हमसा सैनिकों पर देश की सेना की बीरता सवरे प्राकरम पर हम इसा सवाल उठाते रहें इन लोगों के लिए देश से ज़्यादा अपनी राजनीती है इसलिए ऐसे लोगों पर